अगले क्रांतिकारी आते हैं जिनका नाम है hiralal shastri. Hiralal shastri. चलिए लाडलो, hiralal shastri के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इनके जन्म के बारे में बात करेंगे। hiralal shastri का जो जन्म है वो जोबनेर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? जोबनेर, ठीक। वर्तमान में जयपुर ग्रामीण में। नए जिलों के अकॉर्डिंग मैं सारी चीज पढ़ा रहा हूं आपको, ध्यान रखना। जयपुर ग्रामीण में, ठीक है। पहले जोबनेर कहां पड़ता था? जयपुर में। वर्तमान में कहां पड़ता है? जयपुर ग्रामीण में, ठीक है। जोबनेर जयपुर ग्रामीण में जन्म हुआ था इनका 24 नवंबर 1899। कब हुआ था? 24 नवंबर 1899 को hiralal shastri का जन्म हुआ था। इन्होंने एक गीत लिखा था, गीत गीत और ग्रंथ दोनों लिखे हैं। गीत है प्रलय प्रतीक्षा नमो नमः। इनके द्वारा जो गीत लिखा गया उसका नाम है प्रलय प्रतीक्षा नमो नमः। क्या गीत लिखा गया है? प्रलय प्रतीक्षा नमो नमः। और एक इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी है, ठीक है, एक इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी है, आत्मकथा जिसमें इन्होंने अपने जीवन के बारे में लिखा है और उसका नाम है प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र। इनकी आत्मकथा का नाम क्या है? प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र। देखिए, एक इनकी बेटी थी, बेटी, ठीक है, hiralal shastri की बेटी थी और बेटी कहती थी कि पापा मैं बड़ा होकर के और मैं स्कूल चलाऊंगी, ठीक है, मैं स्कूल लोगों को पढ़ाया करूंगी, लोगों को शिक्षा दिया करूंगी, है ना। और उस बेटी का नाम था शांताबाई। क्या नाम था? शांताबाई। कहते हैं कि शांताबाई थोड़ी सी बड़ी हुई और जैसे ही बड़ी हुई तो कुछ बीमार रहने लगी और बीमारी के कारण ही इसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। यानी कि शांताबाई की क्या हो गई थी? मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो ये अपनी बेटी की स्मृति में एक आ, स्कूल खोलते हैं। क्या खोलते हैं? स्कूल खोलते हैं बेटी के नाम पर ही, और नाम रखा था शांताबाई। इनकी बेटी का नाम क्या था? शांताबाई जीवन शिक्षा कुटीर। क्या नाम रखा? शांताबाई जीवन शिक्षा कुटीर, ठीक है। इसकी स्थापना कर दी थी इन्होंने निवाई में। कहां कर दी थी? निवाई। और निवाई कहां पड़ता है लाडलो? टोंक में पड़ता है। कहां पड़ता है? निवाई टोंक में इन्होंने लगभग उन्नीस सौ उनतीस में इसकी स्थापना कर दी थी, ठीक है। पहले तो इन्होंने शिक्षा कुटीर के नाम से, जीवन कुटीर के नाम से की थी, फिर बाद में शांताबाई जीवन शिक्षा कुटीर इसका नाम कर दिया था, ठीक है। और लगभग उन्नीस सौ छत्तीस में इसका नाम, यानी कि वर्तमान की जो बनस्थली विद्यापीठ है, कौन सी वर्तमान जो नाम है इसका वो है बनस्थली विद्यापीठ, ठीक है। वर्तमान की जो वनस्थली विद्यापीठ है उसी का पहले नाम था शांताबाई जीवन शिक्षा कुटीर, ठीक है। वनस्थली विद्यापीठ कहां पर है? निवाई टोंक में। और इसकी जो प्रथम संचालिका है, ठीक है, प्रथम संचालिका उनका नाम है hiralal shastri की पत्नी थी जिनका नाम था रतन शास्त्री। क्या नाम था? रतन शास्त्री, ठीक है। hiralal shastri की पत्नी रतन शास्त्री इस वनस्थली विद्यापीठ की या शांताबाई जीवन शिक्षा कुटीर की पहली क्या थी? संचालिका थी। क्या थी भैया? पहली संचालिका के रूप में इन्होंने काम किया था, ठीक है, इनकी पत्नी रतन शास्त्री ने, ठीक है। चलिए उसके बाद में अगली बात करते हैं, 1938 पर आ जाते हैं, ठीक है। 1938 में hiralal shastri ने जयपुर प्रजामंडल का, जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन किया था। क्या किया था? जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन किया था जमुना लाल बजाज के साथ में मिलकर के। किसके? जमुना लाल बजाज के साथ में मिलकर के, ठीक है। जयपुर प्रजामंडल का इन्होंने 1938 में क्या कर दिया था? पुनर्गठन कर दिया था, ठीक है। चलो इसके बाद में 1942 भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, ठीक है। अब भाई देखो ये कौन सी रियासत में है? जयपुर में। कहां पर है? जयपुर में है, ठीक है। तो भैया जयपुर में, जयपुर के राजा ने, ठीक है, जयपुर के राजा ने इनसे कहा कि आप लोगों का साथ नहीं दोगे, जनता का साथ नहीं दोगे, यानी कि इस आंदोलन में आप भाग नहीं लोगे, ठीक है। इसी को लेकर के एक समझौता हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन में भाग ना लेने के वजह से एक समझौता हुआ था जिसे कहा जाता है जेंटलमेंट, जेंटलमैन एग्रीमेंट। क्या कहा जाता है इसको? जेंटलमैन एग्रीमेंट कहा जाता है इसे, ठीक है, जेंटलमैन एग्रीमेंट कहा जाता है। और ये जो जेंटलमैन एग्रीमेंट है ये हुआ था hiralal shastri, hiralal shastri और जयपुर के प्रधानमंत्री, ठीक है, जयपुर प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल के मध्य। किसके मध्य? जयपुर प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल के मध्य एक समझौता हुआ था जिसे जेंटलमैन एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है। इसमें hiralal shastri से कहा गया था कि आप जनता का साथ नहीं दोगे या भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लोगे, ठीक है। तो जेंटलमैन एग्रीमेंट किस किस के मध्य हुआ था? या तो हम कह सकते हैं कि जयपुर राज्य और hiralal shastri के मध्य हुआ था, या फिर कह सकते हैं कि जयपुर के प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल और hiralal shastri के मध्य यह समझौता हुआ था, ठीक है। यहां तक कि 1942 तक की बात आ जाती है।
फिर राजस्थान के एकीकरण का टाइम आता है, तो राजस्थान के एकीकरण में, ठीक है, राजस्थान एकीकरण, राजस्थान एकीकरण के चौथे व पांचवें चरण के, ठीक है, चौथे व पांचवें चरण का इन्हें प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। चौथे व पांचवें चरण के क्या रहे थे ये? प्रधानमंत्री, ठीक है। राजस्थान के चौथे व पांचवें चरण के क्या रहे थे? प्रधानमंत्री रहे थे। और राजस्थान एकीकरण के छठवें चरण के, कौन से चरण के? छठवें चरण का इन्हें मनोनीत मनोनीत मुख्यमंत्री बनाया गया था। क्या बनाया गया था? मनोनीत मुख्यमंत्री बनाया गया था, क्योंकि प्रधानमंत्री पद क्या कर दिया गया? खत्म कर दिया गया था। इसी कारण छठवें चरण के क्या बने थे? प्रधान मुख्यमंत्री बने थे। क्या बने थे? मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है। इसके बाद में उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के और उन्नीस सौ बासठ तक, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ बासठ तक ये सवाई माधोपुर से, ठीक है, सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर यानी कि आजाद हो गया देश, उसके बाद में उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर के बासठ तक ये सवाई माधोपुर से सांसद रहे थे, सांसद, ठीक है, सवाई माधोपुर से क्या रहे थे? सांसद। और कौन सी पार्टी से? कांग्रेस पार्टी से। कौन सी पार्टी से? कांग्रेस पार्टी। 24 नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को इनका डाक टिकट जारी किया गया था, ठीक है। 24 नवंबर उन्नीस सौ छिहत्तर को 25 पैसे का इनका डाक टिकट जारी किया गया था। क्या किया गया? 25 पैसे का डाक टिकट जारी किया गया, ठीक है साहब। तो ये है कौन? hiralal shastri. कौन है भैया? hiralal shastri. एक बार स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे चलते हैं, ठीक है। इनका जेंटल एग्रीमेंट याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, कब हुआ था, किस किस के मध्य हुआ था, ठीक है।